Hello students, this is Surbhi Tiwari and you are watching your favorite educational channel Magnet Brains. Well, हम पढ़ रहे हैं चैप्टर नंबर 4। इसमें अभी तक हमने आपको क्या-क्या बता दिया है। इसमें अभी तक हम ये पढ़ चुके हैं heat क्या होती है, टेम्परेचर क्या होता है, इन दोनों के बीच में क्या रिलेशन है और थर्मामीटर्स क्या होते हैं और कितने तरीके के होते हैं, उनके टाइप्स, मतलब हम ये सभी एक्सप्लेन कर चुके हैं। इसके अलावा कन्वेक्शन, कंडक्शन, रेडिएशन, ये जो सभी हीटिंग इफेक्ट्स हैं इनके बारे में हम स्टडी कर चुके हैं। ओके, सो इसी कंडक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशन के बाद जब मैंने आपको रेडिएशन पढ़ाया था तो एक और टॉपिक निकल करके आता है जो समझना ज़रूरी है, जो है sea breeze and land breeze. ठीक है, कि sea breeze और land breeze एक्चुअल में होता क्या है और ये पढ़ना क्यों ज़रूरी है heat Chapter में। वेल, एक चीज़ जो आपको ध्यान में रखनी है कि जो पानी है, ठीक है, पानी जो है वो बहुत देरी से हीटअप होता है और ठंडा भी बहुत देर में होता है। ठीक है, और जो आपका लैंड है वो क्या होता है, जल्दी गर्म हो जाएगा और जल्दी से ही ठंडा हो जाता है। ठीक, लैंड में भी अगर अपन रेत की बात करें जहां सैंड होती है, ठीक है, तो वो क्या होती है, बहुत जल्दी गर्म हो जाती है लेकिन ठंडी भी बहुत ही जल्दी हो जाती है। ठीक है, तो इसी कारण जो भी आपके रेगिस्तान वगैरह होते हैं, ठीक है, ऐसे एरियाज होते हैं जहाँ पर सैंड ज़्यादा होती है, तो वहाँ पे दिन का समय बहुत ज़्यादा गर्म होता है और रात का समय बहुत ज़्यादा ठंडा होता है। ऐसा क्यों? क्योंकि अभी मैंने आपको बताया कि जो सरफेस है या जो लैंड एरिया होता है वो बहुत जल्दी ठंडा या बहुत जल्दी गर्म हो जाता है। उसमें भी अगर सैंड है तो वो उससे भी जल्दी गर्म और बहुत जल्दी ठंडी हो जाएगी। ठीक है, लेकिन पानी के साथ क्या होता है, पानी धीरे-धीरे गर्म होता है और ठंडा भी धीरे-धीरे होता है। तो इसलिए कभी-कभी देखते हो कि बाहर ठंड है लेकिन जब आप पानी को छू करके देखोगे, जो कि आप बाहर के किसी पानी को, तो वो थोड़ा सा गर्म लगता है। ठीक है, अगर बाहर गर्म है तो पानी आपको थोड़ा ठंडा मिलता है, थोड़ा अपोजिट सा चलता है पानी। क्योंकि ऐसा क्यों होता है, क्योंकि जब वो एक बार गर्म होता है ना, ठीक है, तो उसको ठंडा होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। ठीक है, जब तक ठंडा होता है फिर से गर्म हो जाता है, या जब तक गर्म होता है फिर से ठंडा हो जाता है। तो इस वजह से बाहर की तौर पर आप एटमॉस्फेयर के कंपैरिजन के अगर उसमें देखें तो जो पानी है वो बाहर से थोड़ा ज़्यादा गर्म या थोड़ा ज़्यादा ठंडा आपको महसूस होगा। क्लियर है? चलिए अब आते हैं हम सैंड ब्रीज या फिर land breeze क्या होता है। The land gets heated up by the heat radiated by the sun much faster than the water during the daytime. ठीक है, मान लीजिए कि कुछ ऐसी जगह है जहां पर लैंड्स भी हैं और पानी भी है। ठीक है, अब जब सन की रेडिएशन आएगी, सन से रेडिएशन होकर के ही हमें सनलाइट मिलती है, ठीक है, सन की एनर्जी मिलती है। सो वेल, जब सन की जो रेज है वो हमारे लैंड तक आती है रेडिएट होकर के, तो लैंड जो है वो जल्दी गर्म हो जाता है और पानी जो है डे के टाइम पर थोड़ा धीरे धीरे गर्म होता है। ठीक है, दोनों के बीच में कंपैरिजन देखेंगे तो जो लैंड एरिया है, ठीक है, जो लैंड एरिया है आपका वो थोड़ा फास्ट क्या हो जाएगा, हीट अप हो जाएगा।
ठीक है। और अगर अपन पानी की बात करें तो वो थोड़ा स्लो हीट होगा। ओके, तो अपन ये कह सकते हैं कि दिन के टाइम में आपका जो ज़मीन है या जो लैंड है वो गर्म होता है और जो पानी है वो थोड़ा ठंडा होता है। This heats up the air over the land, ठीक है। अब जब एक बार लैंड यहाँ पर क्या हो चुका है, हीट अप हो चुका है, तो जो लैंड के ऊपर चलने वाली हवा है, ठीक है, लैंड के ऊपर वाल-, बहने वाली ये जो हवा है वो भी धीरे-धीरे क्या हो जाएगी, इसकी वजह से हीट अप होना शुरू हो जाएगी, ठीक है। And hence hot air rises up and create a vacuum, ठीक है। अब इस तरह से क्या होता है, लैंड में मौजूद या फिर लैंड की जो ऊपर की जो एयर होती है वो यहाँ से उठ करके कहाँ चली जाएगी, ऊपर, ठीक है। लैंड के ऊपर क्या थी, हवा थी, वो गर्म हो गई लैंड से और ऊपर चली गई। अब जब ये ऊपर चली गई तो यहाँ पे एक वैक्यूम क्रिएट हो जाएगा। क्या क्रिएट हो जाएगा, वैक्यूम, एक स्पेस क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से हवा चली गई, अब यहाँ पे वैक्यूम है, खाली है। तो इस खाली जगह को भरने के लिए क्या होता है, सी से आने वाली जो ठंडी हवाएं हैं अब उस एक जो, जो बची हुई जगह थी, जो वैक्यूम था, वहाँ आकर उसकी जगह को ले लेंगी, ठीक है। So the cool air from the sea occupy the space left by the hot air. जो हॉट एयर ने स्पेस बनाया हुआ था वहाँ आकर के वो अपनी उस जगह को कवर कर लेंगी, ठीक है। Then the warm air from the land moves towards the sea to complete the cycle, ठीक है। अब क्या होता है, जो गर्म, अ, एयर होगी, ठीक है, अब वो किस साइड जाएगी, वो धीरे-धीरे जैसे जैसे आपकी सन की एनर्जी कम होती जाएगी, ये जो वार्म एयर है वो किस तरफ चली जाती है, अब आपके सी की तरफ चली जाएगी, और इस तरह से ये साइकिल जो है वो कंप्लीट होता जाएगा, ठीक है। गर्म हवा लैंड से उठ करके ऊपर की तरफ गई, फिर वो सी तरफ गई तो फिर ठंडी हुई, फिर यहाँ से फिर गर्म एयर ऊपर गई तो वो जो ठंडी हवा थी फिर उस वैक्यूम में जाएगी, और ये जो पूरा साइकिल है ना वो चलता जाएगा। The air from the sea is called the sea breeze, ठीक है। सी से आने वाली जो हवा है वो उसे हम sea breeze कहते हैं, ठीक है। But the reverse process take place at the night, लेकिन नाइट के समय पर क्या होता है, उल्टी प्रोसेस होती है। The land cools down quickly and sea water remains hot, क्योंकि क्या होता है, जो लैंड है वो जैसे ही सन चला जाएगा तो जल्दी से ठंडा हो जाएगा, लेकिन जो पानी है वो अब एज कंपेयर टू लैंड थोड़ा गर्म हो जाएगा। तो अब क्या होगा, सी से आने वाली जो गर्म हवा है, ठीक है, वो किस साइड पर जाएँगी, मतलब जो आपकी, अ, ठंडी हवा है जो कि आपके लैंड से कहाँ पर जाएँगी, अब सी की तरफ जाएँगी, ठीक है। आया समझ में? सी की जो एयर्स है वो ऊपर उठ जाएँगी और वहाँ पे वैक्यूम क्रिएट हो जाएगा और लैंड से आने वाली हवा जो है वो उस तरफ चली जाएगी। चलिए इस चीज़ को और बेहतर तरीके से समझते हैं, ठीक है। वेल, देखिए, जनरली जो कोस्टल एरियाज होते हैं, कोस्टल एरियाज मतलब जहाँ पे सी एरियाज होते हैं, वहाँ पे जनरली जो लोग अपना घर बनाते हैं ना, वो कैसा बनाते हैं, वो अपना घर कुछ इस तरह से बनाते हैं। मान लीजिए कि ये एरिया है, ठीक है, वन, एक सेकेंड ना, चलिए, तो मान लीजिए ये घर है, तो ये अपनी विंडो किस साइड बनाते हैं, ये अपनी विंडो बनाते हैं टुवर्ड्स द सी, ठीक है, सी की तरफ फेस करते हुए। अब क्या होता है, दिन के टाइम पर गर्म हवा आई, गर्म हवा, मतलब आपका सन की एनर्जी आई, सन की उस रेडिएशन की वजह से जो आपका सरफेस था वो गर्म हो गया। सरफेस गर्म होने की वजह से उसके ऊपर जो हवा थी वो चली गई ऊपर की तरफ। कौन सी हवा? वार्म एयर, यहाँ लिखा हुआ दिख रहा है आपको वार्म एयर, वार्म एयर ऊपर की तरफ चली गई। अब यहाँ पे जगह बची, तो यहाँ पर जगह को फिल करने के लिए, उस वैक्यूम को फिल करने के लिए सी की जो ठंडी ठंडी हवा थी वो कहाँ की तरफ आएगी, वो आ जाएगी आपके उस वैक्यूम में। अब जो हमारे घर की विंडो किस साइड पर है, सी की तरफ है, तो दिन के टाइम में क्या होगा, दिन के टाइम में जो ठंडी हवा है फिर हमारे घर में भी आएगी। क्लियर हुआ? क्योंकि लैंड का जो सरफेस है वो वैक्यूम की तरह क्रिएट हो जाएगा, उसकी हवा तो ऊपर चली जाएगी, ठीक है, और जो ठंडी हवा है वो कहाँ चली जाएगी, आपके वैक्यूम की फिल करने के लिए। और अगर उसी डायरेक्शन में आपकी विंडो है तो ये जो हवा है जो यहाँ से आ रही है वो धीरे-धीरे हमारे घर की विंडो से होते हुए हमारे घर में भी आ जाएगी। तो इसलिए कोस्टल एरियाज में ऐसा होता है। तो जो हवा हमारे आ, सी से आती है, ठीक है, सी से लैंड की तरफ आती है, उसे हम क्या कहते हैं, sea breeze, ठीक है। अब देखिए ये तो दिन की बात हो गई, अब आ गई रात की बात। अब रात में क्या हुआ, जब आपका सन चला गया, रेडिएशन कम हो गई, heat, heat एनर्जी सन से मिलने वाली वो चली गई, तो अब क्या हो गया यहाँ पे अंधेरे के टाइम पर जो लैंड है वो क्योंकि जल्दी से ठंडा हो जाता है, तो अब वो क्या हो गया, ठंडा हो गया है। तो उसके पास कैसी एयर है, अब ठंडी ठंडी हवाएं हैं, कहाँ पर, हमारे लैंड पर, ठीक है। अब लैंड में हमारे घर भी बने हुए हैं, तो अभी हमें इतना फर्क नहीं पड़ेगा कि हमारे घर में कहीं और से एक्स्ट्रा ठंडी हवा आए, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर अब ठंडी हवा है। अब क्या होता है कि जैसा मैंने आपको बताया कि पानी जो है वो जल्दी गर्म नहीं होता, ना जल्दी ठंडा होता है। अब पानी भी जो है वो थोड़ा सा एज कंपेयर टू दिन के थोड़ा सा क्या हो चुका होगा, अब तक गर्म हो चुका होगा, और ठंडा होने में क्योंकि उसको टाइम लगेगा, तो लैंड के कंपैरिजन में थोड़ा सा गर्म है। तो इसलिए अब क्या होगा कि लैंड इस पानी के ऊपर जो एयर होगी अब वो क्या होगी, गर्म होकर के ऊपर की तरफ जाएगी, ठीक है। और ये जो गर्म एयर, एयर है जब ये ऊपर की तरफ जाएगी तो हमारी जो लैंड सरफेस है, ये जो सरफेस है इस पे बहने वाली हवा अब इस वैक्यूम को फिल करने के लिए लैंड से सी की तरफ आएगी, ठीक है। तो इसलिए हम इसको क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं land breeze, ठीक है। ऐसा इसलिए क्यों होता है ये, क्योंकि आपकी पानी की प्रॉपर्टी की वजह से, पानी की स्पेसिफिक heat खुद की बहुत ज़्यादा होती है, इसकी वजह से वो ठंडा या गर्म थोड़ी देरी से होता है। I hope आपको sea breeze और land breeze का मतलब समझ में आ गया होगा। जब जो ठंडी हवाएं हैं वो सी से हमारे लैंड की तरफ आए तो हम उसे sea breeze कह रहे हैं। अब क्यों हो रहा है ये भी मैं आपको समझा चुकी हूँ। Land breeze मतलब जब ठंडी हवा जो है वो सरफेस से आपके सी की तरफ जाती है तो आप उसे land breeze कहते हैं। क्लियर? चलिए, सो एक second. These heats up the air over the sea and it expand and hence the hot air rises up and creates a vacuum. ठीक है, अब जो भी हॉट एयर है वो ऊपर की तरफ जाती है तो एक वैक्यूम नीचे क्रिएट हो जाता है, चाहे वो किसका केस हो, चाहे वो लैंड का केस हो, चाहे सी का केयर हो। ठीक है, the cool air from the land occupy the space left by the hot air. ये सी के केस की बात कर रहे हैं कि जब सी में क्या होता है, हॉट एयर ऊपर जाती है तो कूल एयर कहाँ पर आ जाती है, लैंड की तरफ आ जाती है। Hence the cool air moves from the land to the sea and it is known as the land breeze. ठीक है, तो आई होप ये जो आपका टॉपिक था sea breeze and land breeze ये आपको समझ में आया होगा। बस आपको एक पॉइंट याद रखना है कि जो लैंड है वो क्या होते हैं, जल्दी गर्म और जल्दी ठंडे होते हैं, इसलिए दिन में जब वो ज़्यादा गर्म हो जाते हैं तो उनकी एयर ऊपर जाती है और जो ठंडी हवा सी से लैंड की तरफ आती है। और क्योंकि पानी जो है वो देरी से ठंडा या गर्म होता है तो रात के समय वो लैंड, रात के समय में वो लैंड के कंपैरिजन में थोड़ा ज़्यादा गर्म होता है, तो इसकी वजह से उसकी जो एयर है, उसके ऊपर बहने वाली जो एयर है वो लैंड की एयर से ज़्यादा गर्म होती है, तो वो अब ऊपर उठेगी और वहाँ वैक्यूम क्रिएट हो जाएगा। और अब हवा कहाँ जाएगी, ठंडी हवा लैंड से कहाँ आ जाएगी, सी की तरफ आ जाएगी। तो ये होता है sea breeze, ये होता है land breeze. ठीक है, दिन के समय में सी जो है वो ज़्यादा ठंडा होगा और रात के समय में लैंड जो है वो ज़्यादा ठंडा होगा। ठीक, चलिए, तो यहाँ पे ये होता है topic complete, sea breeze and land breeze. इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक हम कवर करेंगे वो होगा कि भाई समर के टाइम में हम क्यों लाइट कपड़े पहनते हैं और विंटर्स के टाइम पर क्यों हम डार्क कपड़े पहनते हैं। ठीक है, तो ये कॉन्सेप्ट जो है वो मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में कवर करूंगी। इससे पहले जितने भी टॉपिक्स मैंने कवर किए हैं अगर वो आपने नहीं पढ़े हैं तो आप W W dot magnet brains dot com पर जाइए, क्लास सेलेक्ट करिए, science आपका सब्जेक्ट है उस पर जाइए, वॉच नाउ करिए, आपको बहुत सारे चैप्टर्स दिख जाएंगे, जो भी पढ़ना चाहते हैं उसके टॉपिक, सब टॉपिक सब कुछ दिखेगा। आपको जस्ट उसको क्लिक करना है, क्लिक करते साथ ही आपको वीडियो दिखेगा, वीडियो को पढ़िए, समझिए, अगर पसंद आ रहा है तो लाइक करिए और कमेंट करके बताइए। अगर आपको कहीं डाउट है तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। ठीक है, सो इसको शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ और उनके साथ भी जो कि किसी और क्लास में है, क्योंकि हमारे पास सभी क्लासेस के ऑनलाइन वीडियोस हैं 100% फ्री ऑफ कॉस्ट, Kindergarten से क्लास 12th सभी के। ओके, सब्सक्राइब करना है आपको हमारे चैनल को ताकि जो भी रिसेंट अपडेट्स हैं वो आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच जाएं। वेल, मैं मिलूंगी आपको मेरी अगली क्लास में। Till then stay happy, stay healthy, thank you so much.